हेलो दोस्तों, welcome to my channel latest learn pharmacy. आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपनी pharmacognosy के यूनिट नंबर थ्री, जिसका नाम क्या है, isolation, identification and analysis of the phytoconstituent. इस पूरी यूनिट में हमको चार चैप्टर पढ़ने, एक terpenoid, दूसरा हमारा ग्लाइकोसाइड, तीसरा हमारा एल्कोलाइड एंड then रेजिस्ट। चार चैप्टर है, चारों चैप्टर को हम चार दिन के अंदर खत्म कर लेंगे। तो सबसे पहले बात आती है कि इसका हमको इस यूनिट का एम समझना होगा। देखिए, एम समझने से पहले अभी तक आपने क्या पढ़ा, जो अपने सेकेंड यूनिट में पढ़ा उसकी ऑर्गेनोलेप्टिक कैरेक्टरिस्टिक वगैरह सब कुछ पढ़ा। लेकिन अब बात आती है कि अगर आपको प्लांट से कोई चीज़ निकाला है तो वो आप कैसे निकालेंगे, उसका Identification का मतलब क्या होता है कि कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि जो आपने कंस्टिट्यूएंट निकाला है क्या वही है, कोई दूसरा तो नहीं है। तीसरी चीज़ क्या है, Analysis करनी है। Analysis करते हैं क्यों है ये पहले आप समझ लीजिए। Identification और Analysis में आपको कंफ्यूजन होगी। Analysis करते हैं कि उसमें उसकी concentration जानने के लिए। फॉर एग्जाम्पल के तौर पर आपने क्या किया कि यूकेलिप्टस के लीफ से आपने क्या निकाला, सिनियोल निकाला, ठीक है, सिनियोल ऑयल निकाला। अब ये आपको ये पता करना है कि जो उसमें वन एट सिनियोल पाया जाता है उसका जो concentration है वो कितना है, तो आप क्या करेंगे, Analysis करेंगे उसकी। और अगर आपको ये पता करना है कि क्या हाँ वह सिनियोल ही है तो वो क्या करेंगे, आप Identification करेंगे। तो I hope आपको यहाँ पे ये समझ में आ गया होगा कि Identification और Analysis में क्या अंतर होता है। Identification में हम करते हैं कि जो हमने मटेरियल प्राप्त किया या जो हमने Extraction आइसोलेट किया वो वही है एक्चुअल में या नहीं है। और Analysis में क्या होता है कि हम उसकी concentration पता करते हैं। जैसे आपने Analysis में प्रैक्टिकल करते थे तो उस वहाँ पर M one V one, M two V V two V two करके आप क्या करते थे तो उसकी concentration निकालते थे। उसी प्रकार से यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, Analysis करेंगे by the help of H P L C and T L C. तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का पहला टॉपिक जिसका नाम क्या है, terpenoid. तो इस यूनिट में आपको बेसिकली Isolation कैसे आप स्टार्ट करेंगे, Identification, Analysis के बारे में ही पढ़ना है। तो पहला टॉपिक terpenoid. Terpenoid में ऑलरेडी आपको बता चुका हूं, ये हमने फर्स्ट यूनिट में जब एसीटेट पाथवे बताया था वहां पे भी बताया था। सेकेंड यूनिट में जस्ट अभी तीन वीडियो के पहले हमने ये terpenoids के बारे में बताया हुआ है, लेकिन बेसिक जानकारी हमको रखना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो जो terpenoids होते हैं वो क्या होता है, लार्ज एंड डाइवर्स। डाइवर्स का मतलब क्या होता है कि जहाँ बहुत ज़्यादा फैले हुए। तो जो terpenoids होते हैं वो बड़े और बहुत ज़्यादा फैले हुए अमाउंट में पाए जाते हैं, या class by of naturally occurring organic compound derive from the terpenes. अब टर्पीन्स और terpenoids होते क्या है ये हम ऑलरेडी आपको बता चुके हैं, लेकिन एक बार यहाँ पे फिर से हम डिस्कस कर लेते हैं। टर्पीन्स ऐसे कंपाउंड को कहते हैं जिनके अंदर कार्बन नंबर पाँच की मॉइटी मतलब हाइड्रोकार्बन होते हैं, उनको बोलते हैं टर्पीन्स। लेकिन जब उस हाइड्रोकार्बन में हाइड्रोजन की जगह हम कोई ऑक्सीजन लगा देते हैं या कोई अदर कंस्टिट्यूएंट लगा देते हैं या अदर डेरिवेटिव लगा देते हैं तो हमारा किसमें चेंज होता है, terpenoids में, ठीक है। तो यहाँ पर आप ये चीज कंफर्म करते हुए चलिएगा। They having isoprene unit. Isoprene unit हमने एसीटेट पाथवे में पढ़ा था कि जब एक आइसोप्रीन यूनिट होती है तो उसको आइसोप्रीन बोलते हैं, ठीक है। तो अगर दो हो जाती है तो उसको हम मोनोटर्पिन बोलते हैं। अगर वहाँ पे पंद्रह हो जाती है सेक्वाटर्पिन बोलते हैं। अगर हमारे ट्वेंटी हो जाती है तो डाइटर्पिन बोलते हैं, ठीक है। तो ये होती है हमारी क्या, they having isoprene unit as their basic structure moiety, उसके बेसिक स्ट्रक्चर मोइटी के आधार पे। उसके बाद जो नेक्स्ट टाइम इसमें आता है कि ये आर कंटेन क्या होता है, क्या अनसेचुरेटेड मॉलिक्यूल्स, मतलब कहने का क्या है, या आइसोप्रीन के साथ साथ एक या दो मॉइटी से अधिक से अधिक जरूरी होगी, क्योंकि आइसोप्रीन भी हो सकता है, मोनोप्रीन भी हो सकता है, ठीक है। तो उसके साथ एक है, एक अनसेचुरेटेड मॉलिक्यूल्स भी अपने अंदर कंटेन किए रहेगी। अभी आगे चल के हम इसके बारे में बात करते हैं। तो इसका जो जनरल फार्मूला होता है C five H eight, N क्या होगा कि उसमें कितनी मॉइटी प्रेजेंट है। जैसे यहाँ पे दो कर देंगे तो आपको क्या कहा जाएगा, मोनोटर्पिन्स हो जाएगा, मोनोटर्पेनॉइड्स हो जाएगा। तो मोनोटर्पेन का जनरल फार्मूला कैसे हो जाएगा, C five into two, C ten हो जाएगा, आठ दूनी सोलह, सोलह मतलब कहने का क्या सी टेन एक्स सिक्सटीन हो जाएगा। तो ऐसे करके एन का मान हम एक दो तीन चार करते जाते हैं, उसी प्रकार से वो हमारा मोनोटर्पिनॉइड्स, सेक्वाटर्पिनॉइड्स, डाइटर्पिनॉइड्स, टेट्राटर्पिनॉइड्स इसे बनता चला जाता है, ठीक है। इसके भी इसके बारे में हमने पिछले वीडियो में जब कॉर्टिकोस्टेरॉइड बता रहे तो वहां पे भी डिस्कस किया गया है। अब जो इसमें पहला हमारा प्लांट आता है, मतलब जो पहला केमिकल कंस्टिट्यूएंट, पहला फाइटो कंस्टिट्यूएंट आता है, वो आता है Menthol. तो अब हमको यहाँ पे Menthol हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं किसमें, सेकेंड यूनिट में, लेकिन वहाँ पर हमने क्या पढ़ा, उसका बायोलॉजिकल सोर्स पढ़ा, सिनोनिम्स पढ़ा, ऑर्गेनोलेप्टिक कैरेक्टरिस्टिक पढ़ा, Identification पढ़ा। अब उसी सेम चीज को हमको यहाँ पे क्या करना है, उसको Isolation कर देना। Isolation का मतलब कहना है कि Menthol हम कैसे प्राप्त करेंगे। तो जनरल फार्मूला मैं आपको इसी वक्त बता रहा हूँ कि Menthol आपको कहाँ से मिलता है। आपने नाम सुना होगा पुदीने के पौधे का। तो पुदीना का जो पौधा होता है उसको सीधा क्या करते हैं, आप स्ट्रेट कर ले। स्ट्रेट करने के बाद मतलब काट ले, हार्वेस्ट कर ले। हार्वेस्ट करने के बाद क्या करें, आप उसको धुल ले अच्छे तरीके से। उसके बाद उसकी पत्तियों को अलग कर दें, एक राउंड बॉटम फ्लास्क लें। राउंड बॉटम फ्लास्क में आप क्या करें, पाँच सौ एम एल पानी डालें और Menthol की हंड्रेड ग्राम डाल दें, पत्तियां हंड्रेड ग्राम डाल दें। अब उसको क्या करें, उसके ऊपर क्लीवेंजर अपैरेटस फिट कर दीजिए, उसको छः घंटे के लिए चलने दीजिए और क्या हो जाएगा, वहां पर आपको एक मटेरियल मिल जाएगा। मटेरियल किस प्रकार का, लिक्विड मटेरियल मिल जाएगा। उसमें क्या होगा, ऑयल एंड वाटर, मतलब जो Menthol का ऑयल होता है और जो Menthol का वाटर होता है, दोनों मिक्स रहेंगे, लेकिन आप सेपरेट नहीं कर सकते। लेकिन यहाँ पर एक कंडीशन होती है कि जो ऑयल का इवापोरेशन होता है वो उसका जो फ्रीजिंग, सॉरी फ्रीजिंग मैं कह रहा हूँ, जो उसका गलनांक होता है, गलने का मतलब क्या है, जो उसका वाष्पीकरण होता है वो हाईएस्ट टेम्परेचर पे होता है, ठीक है, ऑयल का। और जो वाटर का जो मतलब वाष्पीकरण होता है वो लोएस्ट टेम्परेचर पे होता है। तो क्या करेंगे, हम उसका इवापोरेशन करा देंगे। इवापोरेशन के माध्यम से उसमें जो भी आपके मटेरियल वाटर के होंगे वो इवापोरेट हो जाएंगे और आपको ऑयल जो होगा वो कंसंट्रेट फॉर्म में मिल जाएगा। तो सिंपल प्रोसीजर Isolation का यही है। अभी चल के हम आगे डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले ये जान लेते हैं कि Menthol होता क्या है, क्योंकि ये हमारे पिछले सेमेस्टर में इसके बारे में क्वेश्चन आया था कि isolation, identification and analysis of the menthol. तो जो Menthol होता है वो peppermint ऑयल में प्रेजेंट होता है, जो कहाँ से ऑब्टेन होता है, fresh flowering tops of the plant Mentha piperita Linn, जिसको पुदीना के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और इसकी जो फैमिली होती है वो कहते हैं लेबासिए होती है। इसका जो स्ट्रक्चर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से है। ये आपकी साइक्लोहेक्सेन की रिंग है, ना कि बेंजीन की रिंग। उसके साथ आपका क्या एक सी एच थ्री ग्रुप लगा हुआ है, यहाँ पर आपकी एल्किल चेन और हाइड्रोक्साइड ग्रुप लगा हुआ है। तो ये हमारा क्या है, Menthol का स्ट्रक्चर है। अब इसका Isolation कैसे करते हैं ये मैंने आपको जस्ट अभी बताया और फिर से हम इसको रिपीट करते हैं। आपने क्या किया, पुदीना लिया, उसको हार्वेस्ट करके उसकी पत्तियों को अलग कर दिया, पत्तियों को आपने धुल दिया, ठीक है। तो ये क्या है, हार्वेस्ट मेंथा लीव्स है, जिसको आप पुदीना की पत्ती भी बोलते हैं। अब इसको आप क्या करेंगे, क्लीवेंजर अपार्टस में डालेंगे हाइड्रो डिस्टिलेशन के लिए। हाइड्रो डिस्टिलेशन में होता क्या है कि in the presence of water, जब किसी लीफ को या किसी भी, अ, फाइटो, अ, phyto constituents को हम डिस्टिलेट करते हैं तो उसको बोलते हैं हाइड्रो डिस्टिलेशन। इसका मतलब क्या है कि आप मेंथा की लीफ ले लीजिए, उसमें आप वाटर ऐड कर दीजिए, उसके बाद उसको डिस्टिलेशन क्लीवेंजर अपार्टस के माध्यम से डिस्टिलेशन असेंबली में लगा दीजिए। अब क्या होगा कि आपको मेंथा ऑयल ऑब्टेन हो जाएगा। कैसे ऑब्टेन होगा, लेकिन यहाँ पर भी एक कंडीशन है, आपको क्या यहाँ पे प्राप्त होगा, मेंथा ऑयल और वाटर का दोनों का मिक्सचर प्राप्त होगा। तो आप क्या करेंगे कि उसको इवापोरेट कर देंगे वाटर को, तो आपको क्या मिल जाएगा, मेंथा का ऑयल मिल जाएगा। अब यहाँ पे मेंथा का ऑयल आपको मिल गया। आप इसको क्या करेंगे, साठ से पैंसठ डिग्री सेंटीग्रेड पे इसको, माइनस साठ से पैंसठ डिग्री सेंटीग्रेड पे इसको क्या करेंगे, आप फ्रिज कर देंगे। फ्रिज का मतलब क्या होता है, फ्रिज में रख देंगे कुछ एक दो रात के लिए। उसके बाद क्या हो जाएगा कि ये माइनस साठ से पैंसठ डिग्री सेंटीग्रेड पे क्रिस्टल फॉर्म में आ जाएगा। और ये जो मिंट ऑयल है उसको आपने फ्रिज किया, अब फ्रिज करने के बाद ये किसमें चेंज हो गया, क्रिस्टल में चेंज हो गया। लेकिन अब यहाँ पर एक कंडीशन और आती है कि अगर आपको मिंट ऑयल मिला वो क्रिस्टल में बना, लेकिन इसमें कुछ ना कुछ अमाउंट में मदर लिक्विड भी पाया जाएगा जो क्या होगा, फ्रिज नहीं होगा। अब उसको आप फर्दर क्या करेंगे, बोरिक एसिड के साथ सिक्सटी डिग्री सेंटीग्रेड पे हीट करेंगे तो वो क्या हो जाएगा, Menthol बन जाएगा। Menthol को अगर आप कूल करेंगे तो Menthol क्या क्रिस्टल बन जाएगा। तो ये क्रिस्टल और ये क्रिस्टल आपको दोनों मिल गया और हमको चाहिए क्या था, Menthol. तो अगर हम इसको रिवाइज करें कि कैसे आपको प्राप्त हुआ, तो सबसे पहले आपने मेंथा की लीव्स ले, क्लीवेंजर अपार्टस में डाला, वहां पे ऑयल एंड वाटर पे जो उसका सेपरेट हुआ, इवापोरेशन किया। इवापोरेशन करने के बाद क्या हमके ऑयल ऑब्टेन हुआ। ऑयल को हमने क्या किया, फ्रिज किया, कितने डिग्री सेंटीग्रेड पर, माइनस साठ से पैंसठ डिग्री सेंटीग्रेड पर यह हमारे सॉलिड क्रिस्टल में चेंज हो गया। अब बचा उसमें कुछ मदर लिक्वर, मदर लिक्वर को हमने बोरिक एसिड के साथ हीट किया सिक्सटी डिग्री सेंटीग्रेड पे। अब जब हमने इसको हीट किया तो हमको वहाँ पे Menthol मिल गया। अब उसको हम कूल करेंगे, कूल करने के बाद फिर से वो क्रिस्टल में चेंज हो जाएगा। तो हमारे, हमारे पास क्या गया, दोनों Menthol हो गया, ठीक है। तो जो मैंने आपको यहाँ पे समझाया हुआ है वही मैंने आपको यहाँ पे लिखा हुआ है, ये आपके पढ़ने के लिए है, ठीक है। अब उसके बाद हम इसके Identification टेस्ट के बारे में बात करें कि ये कैसे हम जानेंगे कि हम जो हमको Menthol मिला है वो हमारा Menthol ही कोई अदर सब्सटीट्यूएंट या कोई अदर phytoconstituent नहीं है। तो आप क्या कीजिए, आपने क्रिस्टल लिया, Menthol का क्रिस्टल बनाया फ्रिज करके, तो Menthol का क्रिस्टल लिया नियर अबाउट टेन एम जी।
उसमें आपने क्या किया, concentrated H two S O four की फोर ड्रॉप डाली, ठीक है। अब क्या करेंगे, वैनिलिन उसमें ऐड करेंगे, vanillin sulphuric acid reagent add करेंगे। अगर वहां पे ऑरेंज कलर आ गया और ऑरेंज कलर आने के बाद अगर आप वहां पे वाटर ऐड करते हैं, अगर आपको वॉलेट कलर मिलता है तो इसका मतलब क्या है कि वो आपका Menthol क्रिस्टल ही है। तो इसका मतलब क्या है कि जो आपने Isolation किया वो बिल्कुल सही है। उसके बाद हम इसके नेक्स्ट Identification के बारे में बात करते हैं तो आप Menthol लीजिए, Menthol का क्रिस्टल लीजिए, उसमें ग्लेशियल एसिटिक एसिड डालिए, one drop H N O three and three drop H two S O four add कीजिए। अगर आपको ब्लूइश कलर देखने को मिलता है तो इसका मतलब क्या है कि वो आपका Menthol है। अदरवाइज अगर ब्लूइश कलर की जगह आपको कोई येलो कलर, रेड कलर देखने को मिलता है तो इसका मतलब जो आपकी Isolation की प्रक्रिया है उसमें कुछ ना कुछ गड़बड़ है या आपका वो Menthol नहीं है। अब इसकी Analysis के बारे में बात करें, Analysis का मतलब क्या होता है, इसकी concentration के बारे में बात करें कि किस concentration में ये आपको मिला। सबसे पहले आप क्या करेंगे कि सैंपल का प्रिपरेशन करेंगे। देखिए यहाँ पर हम क्या करते हैं कि दो सैंपल, एक स्टैंडर्ड सैंपल होता है, एक हमारा सैंपल प्रिपरेशन होता है। सैंपल प्रिपरेशन में जो हम आइसोलेट करते हैं खुद वो आता है सैंपल प्रिपरेशन में, और जो हमारा स्टैंडर्ड होता है वो ऑलरेडी Menthol होता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, Menthol लेंगे, एक ग्राम Menthol लेंगे, उसको मेथेनॉल में आप क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। क्योंकि आप जानते हैं कि थिन मतलब जो थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी में आप क्या करते हैं, स्टेशनरी फेज, ठीक है, डिटेक्टिंग एजेंट का यूज करते हैं और लास्ट में आपका आर एफ वैल्यू निकल के आता है। तो यहाँ पर जो आपकी स्टेशनरी फेज होगा वो सिलिका जेल, अधिकतर हम सिलिका जेल की ही प्लेट बनाते हैं। उसके बाद इसमें स्टैंडर्ड सैंपल लेंगे Menthol का, ठीक है। अब दोनों को कंपेयर कराएंगे कि मतलब जो हमारी पेपर है, ठीक है, पेपर क्रोमेटोग्राफी कर रहे हैं या थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी कर रहे हैं, तो ये हमारा जो Menthol आपने प्राप्त किया वो कितनी दूर तक गया, ठीक है। अब कितने दूर तक गया तो इसके लिए भी हमको कुछ डिटेक्शन के लिए चाहिए, तो अभी हम आगे चल के इसके बारे में बात करते हैं। तो स्टैंडर्ड सैंपल आपका Menthol हो गया और आपको स्टेशनरी फेज आप मतलब जो आपने वो पेपर बनाया वो सिलिका जेल जे का बनाया। अब डिटेक्टिंग एजेंट कौन डिटेक्ट करेगा इसको, इसका मतलब डिटेक्टिंग एजेंट का जैसे एग्जांपल के तौर पे ये आपका पेपर है, इस पर आपने क्या किया है, उस कंपाउंड को मतलब phyto phytoconstituent को आपने क्या किया, रन कराया। लेकिन अब आपने यहाँ पे तो रन करा दिया, लेकिन अब कैसे आपको पता चलेगा कि वो जो कंपाउंड है वो यहाँ से लेकर के यहाँ तक रन किया और बाकी यहाँ तक भी वो उसका जो पेपर है वो भीगा हुआ है, क्योंकि उसके अंदर कुछ ना अदर सब्सटीट्यूट या अदर पदार्थ तो पाए जाएंगे। तो इसलिए उसमें डिटेक्टिंग एजेंट का मतलब यूज किया जाता है कि जो डिटेक्ट कर देता है कि हाँ भाई ये Menthol ही है। तो उसके लिए हम क्या यूज करते हैं, one percent vanillin H two S O four agent का यूज करते हैं, जिसको आप क्या कहते हैं, heat the plate one one मतलब एक सौ दस डिग्री सेंटीग्रेड पे दस मिनट के लिए हम उसको हीट करेंगे। अब मोबाइल फेज आपको प्योर क्लोरोफॉर्म हो जाएगा। मोबाइल फेज का मतलब क्या होता है कि जिसमें आपको पूरा मतलब जो कागज रहेगा वो पूरा भीगा रहेगा, जहां तक भी आप दो वहां पे क्या करेंगे, दो ग्राफ लिखेंगे, एक मतलब पॉइंट यहाँ पर, एक पॉइंट यहाँ पर। अब यहाँ पर आप समझिए, आपने पेपर लिया, पेपर लेने के बाद दो ग्राफ आपने बना लिया, एक यहाँ से एक यहाँ से। अब आपने क्या कि इस पेपर को आपने क्या क्लोरोफॉर्म में डुबो लिया। अब जहाँ तक क्लोरोफार्म उसको एब्जॉर्ब कर लीजिएगा वो आपका हो जाएगा मोबाइल फेज। अब वहाँ पर आप क्या करेंगे, डिटेक्टिंग एजेंट का यूज करेंगे, उस पर क्या करेंगे one percent vanillin H two S O four reagent मिलाएंगे, उसको फिर आप दस मिनट के लिए हीट करेंगे, ठीक है। अब क्या करेंगे आप ऐसे करके दो चीज़ बना, दो तरीके के ये बना लेंगे, दो तरह से, मतलब दो बना लेंगे, दो पार्ट में बना लेंगे। अब एक में आप क्या करेंगे, स्टैंडर्ड सैंपल जो होगा आपका उसको आप रन कराएंगे, दूसरे में आप सैंपल प्रिपरेशन रन कराएंगे। उसके बाद इस पर आप क्या करेंगे, यूवी रेज डालेंगे, आपको वहाँ पे चमक दिखाई पड़ेगी, ठीक है। तो अगर आपको चमक दिखाई पड़ेगी तो वहाँ पर आपको क्या करेंगे, पटरी के माध्यम से उसकी जो सेंटीमीटर की लेंथ होगी वो आप देख लेंगे। तो अगर उसका R F value zero point four eight to zero point six two आ रहा है तो इसका मतलब क्या है कि उसका जो कंसनट्रेशन इतना ही होना चाहिए, मतलब zero point four eight to zero point six two के बिटवीन में इसका concentration आपको मिलेगा। अगर इससे ऊपर concentration जा रहा है तो इसका मतलब क्या है कि वहां पर हमारा कुछ ना कुछ इंप्योरिटी मौजूद है। अगर इसकी यूजेस के बारे में बात करें तो Menthol का ऑलरेडी हमने यूजेस के बारे में बात किया हुआ है। ये इंसेक्ट बाइट्स में भी यूज किया जाता है, ठीक है। कफ कफ वगैरह होता है, एक्सपेक्टोरेंट की तरह से भी यूज किया जाता है, एंटीसेप्टिक तरह से, मतलब मतलब ठंडा, जैसे क्या करता है कि जो आपको ठंडा प्रोवाइड करे, जैसे आप जल गए, ठीक है, हेमोराइड्स हो गया, या टूथ में एज मतलब दांतों में दर्द हो रहा है, या कैंकर्स हो गया, कोल्ड हो गया, सोर थ्रोट हो गया, ठीक है, तो आप Menthol का यूज करते हैं। एंटीसेप्टिक भी होता है, फ्लेवरिंग एजेंट के तरीके से भी यूज करते हैं, एंटीप्रोटेटिक के तरह से भी इसका हम यूज करते हैं, ठीक है। अब हमारा जो नेक्स्ट आता है उसका नाम क्या है, Citral, ठीक है। ये बहुत ही अच्छा कंपाउंड होता है। अभी इसके बारे में हम बात करते हैं आगे। तो इसका जो बायोलॉजिकल सोर्स होता है Citral फाउंड इन प्रेजेंट, मतलब इस समय जो Citral है वो कहाँ पर हमको मिला है, predominantly in the lemon grass oil, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम इसका Isolation करेंगे तो हमको सबसे पहले क्या चाहिए होगा, लेमन ग्रास ऑयल कैसे निकालेंगे अभी हम आगे बात करते हैं, ठीक है। तो इसका जो स्ट्रक्चर फ्रॉम the Cymbopogon flexuosus, ठीक है, जिसकी फैमिली क्या होती है, ग्रेमिया होती है, ठीक। ये हमने आपको एक एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए बताया हुआ है, एग्जाम में आता है तो अगर आप डायरेक्ट यहाँ से Isolation से स्टार्ट करते हैं तभी कोई दिक्कत नहीं, अगर आप यहाँ से स्टार्ट करते हैं तो आपका थोड़ा इंप्रेशन बढ़ जाता है, ठीक है। It also constitute, मतलब इसके अंदर स्मॉल क्वांटिटी में lemon peel and orange peel भी पाया जाता है। अब इसके जो Citral होता है इसकी स्ट्रक्चर के बारे में बात करें तो सिंपली आप देख सकते हैं कि एल्किल की चेन लगी हुई है, साथ में C H three group, C H three group, C H O aldehyde group लगा हुआ है, इसको बोलते हैं ट्रांस Citral. अगर यही एल्डिहाइड ग्रुप एच की जगह आप सी एच ओ कर दें, यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो इसको आप क्या बोलेंगे, सिस Citral, जिसका नाम नेरेल के नाम से भी जाना जाता है। अब इसके जो मेन टॉपिक आता है Isolation, कैसे आप इसको आइसोलेट करेंगे, तो इसको आइसोलेट करना मैं आपको एक समरी टाइप में बता रहा हूँ कैसे आप करते हैं। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, लेमन ग्रास ऑयल को स्ट्राइट करेंगे। तो लेमन ग्रास ऑयल को स्ट्राइट करने के लिए सबसे पहले आप क्या करेंगे कि जो आपका साइमोपोगान सिट्रेट्स है, ठीक है, सिट्रेटस है, वो क्या करेंगे आप डिस्टिलेशन की असेंबली में लगा देंगे। जब डिस्टिलेशन इसका होने लगेगा सर्टेन टेम्परेचर पे, तो जो आपको डिस्टिलेट प्राप्त होगा वो आप कलेक्ट कर देंगे, वही आपका हो जाएगा लेमन ग्रास ऑयल। तो सीधा सीधा मतलब क्या है कि आप चैमोपोगान सिट्रेटस को आप क्या करेंगे, स्टीम डिस्टिलेशन कर देंगे और जो आपको मटेरियल प्राप्त होगा वो आपका क्या हो जाएगा, लेमन ग्रास ऑयल हो जाएगा। ठीक है, अब जब लेमन ग्रास ऑयल आपको मिल गया तो आप क्या करेंगे कि extraction of the citral from the lemon grass oil. अब जो लेमन ग्रास ऑयल आपको मिल गया उससे आप सिट्रॉल को अलग करेंगे। तो इसको अलग करने के लिए आप कैसे क्या करेंगे ये आप आगे देखिए। तो लेमन ग्रास ऑयल में आप 5% weight by volume sodium bisulphite solution add करेंगे। 5% का वेट बाई वॉल्यूम का मतलब क्या होता है, 5 ग्राम लेकर के उसको 100 एम एल वाटर में डिजॉल्व कर लेंगे तो ये आपका 5% weight by volume sodium bisulphite के सोल्यूशन बन गया। अब ये क्या करेंगे, आप कंटिन्यूस 30 मिनट से इस सोल्यूशन को सेक करेंगे। मतलब आप क्या करेंगे, एक राउंड बॉटम फ्लॉक्स लेंगे या कोई भी एक ऐसा फ्लास्क ले लेंगे जिसको आप ऊपर से ढक्कन से बंद कर सके। जब आप क्या कर देंगे, उसको ढक्कन से बंद कर देंगे, उसको कंटिन्यूअस 30 मिनट के लिए आप क्या करेंगे, रोटेशन पे लगा देंगे, मतलब सेक करेंगे। सेक करने का मतलब क्या है, मिलाते रहेंगे। ये जो ट्रीटमेंट होगा वो क्या करेगा, उसके अंदर क्रिस्टलाइन फॉर्म कर देगा। अब जब वहाँ पे क्रिस्टलाइन फॉर्म कर देगा तो उसको आप बक्सनर फनल से क्या करेंगे, फिल्टर कर लेंगे। अब जब बक्सनर फनल से आप फिल्टर करेंगे तो क्रिस्टलाइन फिल्ट्रेट जो होगा वो आपको ऊपर सतह पर मिल जाएगा और जो आपके फिल्ट्रेशन हो गए, जो फिल्ट्रेट मीडिया हो गए, वो आपके बाहर निकल जाएंगे। अब जो आपको क्रिस्टलाइन सोडियम बाइसल्फाइट का एडक्ट मिला, मतलब जो आपको बकनर फनल पे आपको जो क्रिस्टल मिला उसको आप क्या करेंगे, सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ क्या करेंगे, उसको ट्रीट करेंगे। देन फिर उसको स्टीम डिस्टिलेशन के अंदर गो जाएंगे। जब इसका स्टीम डिस्टिलेशन होगा तो सब्लिमेशन, सॉरी सब्लिमेशन में बोल रहा हूँ, कंडेंसेशन के माध्यम से जो आपको प्योर कंपाउंड प्राप्त होगा वही आगा आपका प्योर सिट्राल होगा। अब इसकी Identification के बारे में बात करें तो जैसे आपने प्योर सिट्रॉल बना लिया, अब उसकी Identification आप कैसे करेंगे कि हाँ ये सिट्रॉल ही है, तो सीधा आप क्या करेंगे, citral contains 1 aldehydic and 2 ethanolic linkage. अगर इसमें आप कोई ऑक्सीडाइजिंग एजेंट मिलाते हैं या ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की बात ही छोड़ दीजिए, अगर आप इसको एयर ही दे देते हैं, मतलब इसको एटमॉस्फेयर में खोल देते हैं, तो ये क्या बना लेगा, ऑक्सीडाइ ऑक्सीडेशन करके नेनोलॉल बना लेगा, जिसका कलर जो होता है ब्राइट येलो कलर। तो आप सीधा क्या कीजिए, सिट्रॉल को ऑब्टेन कीजिए, उसके क्रिस्टल को आप सीधा क्या कर दीजिए, एटमॉस्फेयर में रख दीजिए। अगर आपको एटमॉस्फेयर में रखने के बाद उसका जो कलर होता है ब्राइट येलो कलर हो जाता है, तो इसका मतलब जो आपने सिट्रॉल आइसोलेट किया वो आपका सिट्रॉल ही है। ठीक है, ये पहले इसके Identification के बारे में बात हो गई। अब दूसरे Identification की बात करें तो सिट्रॉल लेंगे। सिट्रॉल में आप क्या करेंगे, dilute H two S O four add करेंगे। अगर आपको काइमिन एंड वाटर दोनों मिलता है तो इसका मतलब क्या है, वो आपका सिट्रॉल है। सेकंड टेस्ट हमारा क्या है, टॉलन रिएजेंट लेंगे, उसमें सिट्रॉल ऐड करेंगे। अगर आपको जेरेनिक एसिड देखने को मिलता है तो वो हमारा क्या है, सिट्रॉल ही है। अब इसके Analysis के बारे में बात करते हैं तो इसकी Analysis जो होती है वो टीएलसी के माध्यम से ही होती है, लेकिन थोड़ा डिफरेंट टाइप की। इसमें क्या करते हैं हम, नॉन इमल्सन मीडियम का यूज करते हैं। तो इसका जो फॉर्मुलेशन होता है वो किस इस प्रकार से होता है कि आपका लेमन ग्रास ऑयल 5% ले सकते हैं। इसका मतलब क्या है कि अगर आपको 100 एम एल में करना है तो आपको 5 ग्राम क्या लेना होगा, लेमन 5 M L lemon grass oil लेना होगा, ट्विन 80, ठीक है, जो कि आपका क्या है, एक इमल्सीफाइंग एजेंट है, 39% आपको यूज करना होगा। एथेनॉल thirteen percent and water इसका फोर्टी थ्री परसेंट आप यूज करेंगे। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे कि एथेनॉल एंड ट्विन, जैसे आपने हंड्रेड एम एल के लिए बना रहे हैं तो आप पहले क्या करेंगे तेरह एम एल एथेनॉल ले लेंगे और उसमें उनतालीस ग्राम क्या कर देंगे आप ट्विन एट्टी डाल देंगे, ठीक है। तो उसको दोनों को आप क्या करेंगे बराबर टिचुरेट करेंगे और उसको मिक्स कर लेंगे। अब आपको यहाँ पर एक और सोल्यूशन मिल जाएगा किसका, एथेनॉल का एंड ट्विन एट्टी का। तो अब जो आपको एथेनॉल और ट्विन एट्टी का सोल्यूशन मिल जाएगा इसको आप एक अलग बीकर में निकाल लेंगे। अब बीकर में निकालने के बाद डिस्टिल वाटर उसमें ऐड कर देंगे ड्रॉप वाइज। अब क्या करेंगे उसमें आप डिस्टिल वाटर ऐड करते जाएंगे, कब तक ट्रिचुरेट करते रहेंगे कि जब तक वो एक ट्रांसपेरेंट कलर ना दे दे। इसका मतलब क्या है कि tween, tween eighty and ethanol को आप वाटर में ऐड करते जाएंगे कब तक कि जब तक वो आपको एक ट्रांसपेरेंट सॉल्यूशन ना दे दे। अब जो आपको ट्रांसपेरेंट सॉल्यूशन मिलेगा उसमें आप क्या करेंगे कि one gram lemon grass oil, या आप यहाँ पे हंड्रेड एम एल के लिए चल रहे हैं तो पाँच ग्राम यहाँ पे भी आप लिख सकते हैं कि पाँच ग्राम लेमन ग्रास ऑयल उसमें ऐड कर देंगे और उसको सेंट्रीफ्यूजेशन के लिए डाल देंगे। सेंट्रीफ्यूजेशन में होता क्या है, आपने इसको इंजीनियरिंग में पढ़ा होगा कि कंटिन्यूअस रोटेशन करता है, जिसकी वजह से वो दीवार पे जाके टकराता है और जो सॉलिड मटेरियल होते हैं वो आपके उसी दीवार से टकरा करके नीचे हो जाते हैं और जो आपके सॉल्वेंट होते हैं वो आपके बाहर निकल जाते हैं। पंद्रह मिनट के लिए ऐसे करना है, कितने पैंतीस सौ रोटेशन पर मिनट पे, ठीक है, आरपीएम पे करना है कि उसकी जो रोटेशन होनी चाहिए या रिजोल्यूशन जो उसकी होती है वो भी कितना पैंतीस सौ रिजोल्यूशन पर मिनट होनी चाहिए। आफ्टर सेंट्रीफ्यूजेशन, सेंट्रीफ्यूजेशन के बाद क्या होगा, उसका जो आपको सुपरटेंट मिलता है, सुपरटेंट क्या होता है कि जो सेंट्रीफ्यूजेशन के बाद आपको मटेरियल प्राप्त होता है उसको बोलते हैं सुपरटेंट। तो आप क्या करेंगे उसका एक एम एल सुपरटेंट का सोल्यूशन ले लेंगे एंड उसको टेन एम एल एथेनॉल में डाइल्यूट करेंगे। अब उसको में से क्या करेंगे दो माइक्रोलीटर सॉल्यूशन ले लेंगे, उसको आप क्या करेंगे टीएलसी प्लेट पे अप्लाइड करेंगे। अगर टीएलसी प्लेट पे अप्लाइड करने के बाद उसका जो वैल्यू अगर ट्रांस Citral है तो zero point five five concentration में, अगर सिस Citral है तो जीरो पॉइंट थ्री फोर concentration में आपको मिलेगा, ठीक है। उसके बाद यूज के बारे में बात करें तो use for the synthesis of the beta ionone and vitamin A, ठीक है। Use in the perfume industry, perfume industry में इसका यूज किया जाता है and use in the formulation of the lotion, skin care product, perfumes E T C and use as topical antiseptic and contain anti spasmodic property, मतलब जो आपके पेट वगैरह में ऐंठन वगैरह होती है उसको भी ये दूर करता है। अब इसमें जो हमारा नेक्स्ट ड्रग आती है, मतलब जो हमारा नेक्स्ट phytoconstituents आता है उसमें आता है क्या, Artemisin, ठीक है। तो यहाँ पर आपको एक चीज़ और देख के चलना कि Artemisin और Artemisinin ये दो अलग कंपाउंड है, लेकिन प्राप्त इसी से होते हैं। कैसे होते हैं, जब हम इसका Isolation पढ़ेंगे तो वहाँ पर हम समझ लेंगे। तो सबसे पहले क्या इसका बायोलॉजिकल सोर्स आता है, जो Artemisin होता है वो कहाँ से प्राप्त होता है, तो जो आर्टोनिसिन होता है, ठीक है, Artemisin होता है वो सेस्क्योटर्पिन्स होता है। सेस्क्योटर्पिन का मतलब क्या होता है कि इसमें पंद्रह कार्बन होते हैं। Lactone that is isolated from the leaves and unopened flower of the Artemisia cina या आर्टीमिसिया ब्रेविफोलिया, आर्टीमिसा मार्टिमा। ये आपको क्या इसका बायोलॉजिकल सोर्स है, इसकी जो फैमिली होती है वो एस्टेरेसी होती है। इसका जो केमिकल स्ट्रक्चर होता है कुछ इस टाइप से आप देख सकते हैं यहाँ पे कि ये इसका केमिकल स्ट्रक्चर है, सॉरी ट्राईसाइक्लिक है। उसके बाद आइसोलेशन के बारे में बात करें कि ये कैसे आइसोलेट किया जाता है, तो आप लीव के आर्टेमिसिया की लीव लेते हैं, उसको ड्राइड करते हैं कहाँ पे, सनरेज में। क्यों? क्योंकि अगर आप उसको हॉट एयर में करते हैं तो उसका टेम्परेचर अबव जा सकता है, जिसकी वजह से वहाँ पर वो जल सकती है उसकी पत्ती। इसलिए इसको क्या कहते हैं, सिक्सटी डिग्री सेंटीग्रेड पे या सन के रेज में इसको क्या करेंगे हम ड्राइड करते हैं। After dried it convert into the powder form. मतलब कहने का क्या है, जब ये ड्राइड इसकी पत्तियाँ ड्राई हो जाएंगी तो आप उसको पीस लेंगे, पीसने के बाद वो पाउडर फॉर्म में आ जाएगा। आप अब आप क्या करेंगे, हंड्रेड ग्राम इस पाउडर को ले लेंगे, उसको मैसिरेट करेंगे यूजिंग मेथनॉल। मैसिरेट का मतलब क्या होता है कि जैसे आपने कोई पाउडर लिया या कोई भी आपने कंपाउंड लिया, ठीक है, उसको क्या करेंगे, आपने जैसे पानी में भिगो दिया तो जो उसका मेन एक्टिव केमिकल कंस्टिट्यूएंट है वो उसको छोड़ करके पानी में आ गया, उसी को बोलते हैं मैसिरेशन। जैसे आप रात को कोई चीज़ भिगोते हैं और सुबह उसका कलर देखते हैं, ठीक है, तो उसका कलर बदल जाता है। जैसे गेहूँ आप भिगोते हैं रात में और सुबह देखते हैं थोड़ा सा पीला हो जाता है, तो ये क्या होता है कि वो, वो गेहूँ के पीले रंग को मैसिरेट कर लिया पानी अपने अंदर, तो वही बोलते हैं मैसिरेट करना। तो आप क्या करेंगे, सौ ग्राम पाउडर ले लेंगे, उसको मेथनॉल में मैसिरेट करेंगे, ठीक है। दिस मैसिरेशन इज डन, मतलब कहने का क्या है, ये जो मैसिरेशन होगा ये कहाँ पर होगा, आपको एर्लेनमेयर फ्लास्क में होगा और इसमें कंटिन्यूअस रोटेशन होते रहेगी with the help of magnetic stirrer. कितने आरपीएम पे, सात सौ रिजोल्यूशन पर मिनट पे फॉर एक घंटे के लिए। इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर आपके लगभग सात हजार मतलब सॉरी सात सौ रिजोल्यूशन पर मिनट इसका एक घंटा तक चलता रहेगा। अब क्या करेंगे, जब ये मैसी मतलब मैसिरेशन हो जाएगा तो उसको क्या करेंगे, continue until the colourless menthol layer is obtain. मतलब कहने का क्या है कि ये मैसिरेशन तब तक चलता रहेगा कि जब तक आपको जो Menthol की लेयर है वो कलरलेस दिखने ना लगे। उसके बाद क्या करेंगे, दे एक्सट्रैक्ट अंडरगोज इवापोरेशन। अब इसको आप बाहर कर लेंगे। उसके बाद फोर्टी डिग्री सेंटीग्रेड पे आप इसका इवापोरेशन कराएंगे। कब तक कराएंगे कि जब तक इसका अमाउंट हंड्रेड एम एल ना बच जाए। और जब ये इसका अमाउंट हंड्रेड एम एल बच जाएगा तो उसमें आप क्या करेंगे, they extract percentage using the fifty M L hexane. आप इसमें क्या करेंगे, इस हंड्रेड एम एल एक्सट्रैक्ट में आप पचास एम एल हेक्सेन मिला देंगे, ठीक है। अब जब आप हेक्सेन मिला देंगे and such partition is done until a colourless hexane is obtain, और ये आप तब तक करते रहेंगे, मतलब सेपरेटिंग फनल में तब तक इसको सेपरेट करते रहेंगे जब तक आपको हेक्सेन कलरलेस फॉर्म में ना मिलने लगे। अब जब आपको कलरलेस फॉर्म में आपको हेक्सेन मिलने लगा तो आप क्या कर देंगे, जो पार्टीशन कोएफिशिएंट आपका जो आएगा, मतलब जो पार्टीशन रिजल्ट कर देगा, वहां पर आपको दो लेयर बना देगा, एक नॉन फ्रैक्शन मतलब नॉन पोलर फ्रैक्शन का, एक पोलर फ्रैक्शन कंटेनिंग Menthol. तो जो आपका मतलब पोलर फ्रैक्शन होगा Menthol के साथ जाएगा, नॉन पोलर आपका हेक्सेन के साथ जाएगा। तो अब क्या करेंगे आप उसको Ten M L water add कर लेंगे किसमें, मेथनॉल के स्टेट में, मतलब जो पोलर फ्रैक्शन होगा उसमें आप क्या करेंगे, ten M L water add कर देंगे। एंड उसको क्या करेंगे, अगेन पार्टीशन के लिए मतलब सेपरेटिंग फनल में डाल करके फिर उसमें आप क्या करेंगे, fifty M L ethyl acetate डाल देंगे। और जब का आप कब तक इसको सेपरेट करते रहेंगे, जब तक आपको कलरलेस लेयर दिखने ना लगे। अब ये such partition contain two layer, ये पार्टीशन दो कंटेन किया होगा, मतलब दो लेयर, अगर आप दो लेयर, ठीक है। तो यहाँ पर आप कहेंगे एथाइल एसीटेट एक्सट्रैक्ट को अगर आप फोर्टी डिग्री सेंटीग्रेड पे कंसनट्रेशन मतलब 40 डिग्री सेंटीग्रेड पे उसको कंसंट्रेट करते हैं, मतलब मतलब कहने का क्या है, इसमें जो आपको वाटर के वॉल्यूम होगा उसको आप एवापोरेट करते हैं तो आपको क्या मिल जाएगा, Artemisin मिल जाएगा। और वही अगर आप Menthol एक्सट्रैक्ट को आप 40 डिग्री सेंटीग्रेड पे कंसंट्रेट करते हैं तो आपको Artemisin मिल जाएगा। यहाँ पे बात हम Artemisin कर रहे थे, Artemisin की नहीं। तो मैंने आपको यहीं पे बता दिया कि जो आपके दो लेयर मिली, कौन सी, एथाइल एसीटेट एक्सट्रैक्ट की लेयर और Menthol की एक्सट्रैक्ट की लेयर। तो आप अगर आपने फोर्टी डिग्री सेंटीग्रेड पर उसको कंसंट्रेट किया तो आपको क्या मिलेगा, Artemisin मिला। अगर Menthol के एक्सट्रैक्ट को आपने 40 डिग्री सेंटीग्रेड पे कंसंट्रेट किया तो आपको क्या मिल गया, Artemisin मिल गया, ठीक है। तो ये सिंपल इसका क्या होगा, एक्सट्रैक्शन या Isolation. अब इसकी Identification के बारे में बात करें तो सबसे पहले क्या करेंगे, आप Artemisin लेंगे, Artemisin in oil form plus 90% alcohol में वो क्या हो जाएगा, सोल्यूबल हो जाएगा। तो इसका मतलब क्या है, Artemisin है। लेकिन आगे बात करते हैं तो Artemisin का आप थिन सेक्शन काटेंगे, उसमें सूडान रेड मिलाएंगे। थिन सेक्शन काटेंगे कैसे, पहले इसको फ्रीजिंग के लिए रख लेंगे, इस ऑयल को वो फ्रिज में जम जाएगा, फिर उसका थिन सेक्शन काटेंगे। अगर उसमें सूडान डाई डालेंगे, सूडान थर्ड डाई डालेंगे, अगर उसका जो ऑयल ग्लोब्यूल्स होगा वो रेड कलर दिया तो इसका मतलब क्या है कि वो आपका Artemisin ही है। आप सेकंड क्या करेंगे, फिर से आप उसका सेक्शन काटेंगे, थिन सेक्शन, उसके बाद टिंचर एल्काना में उसको ऐड करेंगे। अगर ऑयल ग्लोब्यूल्स आपको रेड कलर का दिख रहा है तो इसका मतलब क्या है कि वो आपका Artemisin है। अब बात आती है Analysis के बारे में, तो यहाँ पर हम दो पार्ट में देखते हैं, एक क्रोमेटोग्राफिक सेक्शन में, एक prepare of the standard sample solution. तो सबसे पहले आप स्टैंडर्ड सॉल्यूशन तैयार करेंगे। कैसे करेंगे, 0.1% वेट बाय वॉल्यूम Artemisin लेंगे, उसको एसिटोनाइट्रिल में ऐड कर देंगे। उसके बाद जो आपने स्टैक्स के आइसोलेट किया होगा, कोई भी प्रोडक्ट जो Artemisin की तरह आपने स्टैट किया होगा तो उसको लेंगे, उसमें क्या करेंगे, hundred M G of the drug लेंगे और हंड्रेड एम एल क्या करेंगे, एसिटोनाइट्रिल, मतलब ये एम जी है ये एम एल है, देख, देखते हुए चलना आप, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, हंड्रेड एम जी ड्रग लेंगे, उसमें हंड्रेड एम एल एसिटोनाइट्रिल मिलाएंगे। अब इसकी क्रोमेटोग्राफिक सिस्टम चेक करेंगे। तो जो आपका पेपर क्रोमेटोग्राफी सिस्टम में जो कॉलम बनेगा वो 25 सेंटीमीटर बाई 4 एम एम का बनेगा, ठीक है। वो क्या स्टेनलेस स्टील पे ये बनेगा। उसके बाद जो कॉलम की पैकेजिंग होगी वहाँ पर आप क्या करेंगे, ऑक्टाडेसिनल साइक्लिन बॉन्डेड का करेंगे और पोरस सिलिका का यूज करेंगे जो कि 5 माइक्रोमीटर का होता है। तो इसमें जो मोबाइल फेज आप यूज करेंगे वो होगा आपका एसिटोनाइट्राइल, क्योंकि आप यही ले रहे हैं, वाटर एंड वन फोर डाइऑक्सॉन, जिसका जो रेशियो होगा sixty five thirty two and three, ये आपका इसका रेशियो होगा। फ्लोरोटिस की one point two M L पर मिनट के हिसाब से होगी। एंड इसमें जो डिटेक्टर होंगे वो स्पेक्ट्रोफोटोमीटर लगे होंगे एट twenty two hundred thirty five M M के होंगे।
अब जो आपका स्टैंडर्ड सैंपल है और जो आपका जो आप सैंपल यूज कर रहे हैं, तो both the sample and the standard solution are injected, दोनों को इंजेक्ट कर देंगे। Tailing factor does not exceed 1.5, मतलब जो टेलिंग स्टेशन मतलब जो रन कर रहा है, जो आपका फ्लूइड होगा वो रन कर रहा है, जो फाइटो कॉन्स्टिट्यूएंट उस पेपर पर रन करेगा वो 1.5 सेंटीमीटर से अधिक नहीं होना चाहिए। इसका मतलब क्या है, इसके जो concentration 1.5 होनी चाहिए। ये उसका यूजेस क्या है, एंटी एल्थमेल्टिक, एल्थमेल्टिक का मतलब क्या होता है कि जो आपके पेट वेट वगैरह में कीड़े पड़ जाते हैं तो उसके भी लिए यूज किया जाता है, एंड एंटी मलेरियल की तरह भी इसका यूज किया जाता है। तो I hope आपको ये वीडियो समझ में आएगा। वीडियो आपको समझ में आता है वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट करके हमको जरूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। Thank you for watching the video from the latest learn pharmacy. Notes इसके हम टेलीग्राम पे अपलोड कर देंगे।